हाय, आज जो है हम रेनबो पार्ट टू और chapter one Indian civilization and culture जो है इसकी हम स्टडी करेंगे और वो एनालिटिकल स्टडी करेंगे। और इसमें जो है हम introduction, title, theme, word study, analytical study of text को पढ़ेंगे। सबसे पहले introduction. Introduction to Gandhi ji. Gandhi ji का पूरा नाम मोहनदास करमचंद गांधी और इनका जन्म जो है 1869 और इनकी डेथ 1948 में हुई। और इनको पॉपुलरली हम बापू या फादर ऑफ नेशन, राष्ट्रपिता के नाम से जानते हैं। और यह जो है एक स्पिरिचुअल लीडर हैं कहीं पॉलिटिशियन से ज़्यादा। और इनके जो मुख्य हथियार हैं वो ट्रुथ हैं और नॉन वायलेंस हैं, यानी सत्य और अहिंसा। और गांधी जी 1915 से 1948 तक पूरी तरह से इंडियन पॉलिटिक्स पे हावी रहे। और इनकी जो मृत्यु हुई एक सनकी के हाथ से 30 जनवरी 1948 को हुई। और इनकी ऑटोबायोग्राफी, ऑटोबायोग्राफी कहते हैं जब कोई अपनी जीवनी खुद लिखे, और बायोग्राफी जब किसी की जीवनी कोई दूसरा लिखे। ओके, तो इनकी ऑटोबायोग्राफी जिनका, जिसका नाम है माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ, और उन्होंने बहुत से लेख जो है यंग इंडिया के लिए लिखे। अब हम टाइटल को डिस्कस करते हैं। Title Indian civilization and culture. Civilization का अर्थ है कि एक ऐसी अवस्था जिसमें कोई समाज जो है पूरी तरह से विकसित हो चुकी हो, जिसके जीवन पद्धति जो है विकसित हो चुकी हो, तो वह सिविलाइजेशन जिसे हिंदी में हम सभ्यता कहेंगे। और कल्चर, कल्चर किसी देश या किसी समाज, किसी समाज का एक पर्टिकुलर जो है विश्वास और प्रथाएं जो है वह कल्चर है। ओके, या विचारधाराएं जिसको हिंदी में हम संस्कृति कहेंगे। इसका जो थीम है, गांधी जी जो है बात करते हैं Indian Civilization के जो विभिन्न समय अंतराल में बिल्कुल खड़ा रहा, इसकी गहरी नींव की बात करते हैं जो बिल्कुल वैसे ही अडिग रहा। और Indian Civilization की जो टेंडेंसी है वो मोरल बीइंग, नैतिकता को बढ़ावा देने की है। और नैतिकता जो इंसानियत है, जो मानवता है, जो मानव के, जो मानव के संदर्भ में है, जो मानव के साथ है, जो मानव की हेल्प करे। ओके, और वेस्टर्न सिविलाइजेशन जो है यह फैलाता है इमोरालिटी, अनैतिकता को, जो धर्म के विरुद्ध है। ओके, और जिसमें जो है इंसानियत, जिसमें इंसानियत को जो है वो खतरा है।
अब वर्ड स्टडी हम कर लेते हैं। Word study, western civilization, India से जो वेस्ट में है वहाँ की सिविलाइजेशन जो है वेस्टर्न सिविलाइजेशन है, और इंडिया यूरोप जो है वहाँ की जो सिविलाइजेशन है वो यूरोपियन सिविलाइजेशन है, और करीबन दोनों एक ही टर्म है। और मोरल बीइंग मोरालिटी, नैतिकता की बात, इंसानियत की बात, और इमोरालिटी जो अनैतिकता है, जो इंसानियत नहीं है। पैशन मीन्स चाहत, एंसेस्टर और फोर फादर हमारे पूर्वज, होम रूल घरेलू नियम, और रेसिस्टेंट प्रतिबंध, किसी चीज़ पे प्रतिबंध होना, सेल्फ इंडल्जेंस खुद से किसी चीज़ में लिप्त हो जाना, सेल्फ डिनाइल खुद से यानी किसी चीज़ में लिप्त होने से रोकना, मना करना, that is self denial. अब एनालिटिकल स्टडी ऑफ टेक्स्ट हम करते हैं। इसमें डेफिनेशन ऑफ सिविलाइजेशन, जिसे गांधी जी ने पैराग्राफ नंबर थर्ड यानी थ्री में दिया है कि सिविलाइजेशन जो है यह एक व्यवहार और आचरण का एक ऐसा तरीका है जो मनुष्य को उसके कर्तव्य की तरफ बताता है, कर्तव्य का रास्ता बताता है, और ड्यूटी को करना और मोरालिटी नैतिकता का पालन करना, ये दोनों जो है एक दूसरे में निहित हैं। और सिविलाइजेशन का गुजराती इक्विवेलेंट जो है वह गुड कंडक्ट, जिसका अर्थ होता है अच्छा आचरण, अच्छा व्यवहार। पैराग्राफ नंबर 23 में सिविलाइजेशन जो है वह मल्टीप्लिकेशन में यानी चाहत को बढ़ बढ़ाते रहना, बढ़ाते रहना उसमें नहीं है। यह जो है जानबूझकर हमारी जो ऐसी चाहत जो है, जो एक्स्ट्रा है, वांट्स मीन्स चाहत, उस पे क्या है जो अंकुश लगाना है, क्लियर, उसको रोकना है। Indian Civilization के मेरिट के बारे में हम देखते हैं गांधी जी के क्या व्यूज हैं। पैराग्राफ वन में गांधी जी कहते हैं कि जो सिविलाइजेशन इंडिया ने इवॉल्व किया, जिसकी उत्पत्ति इंडिया में हुई, उसको वर्ल्ड में कहीं भी मात नहीं दिया जा सकता, और यह जो है आज भी इसकी नींव जो है बिल्कुल गहरी है और बिल्कुल वैसे ही है जैसे वह शुरू में था। और पैराग्राफ नंबर टू में कहते हैं कि इंडिया जो है अडिग है बिल्कुल, यानी Indian Civilization जो है वो अडिग है और यही जो है इसकी शान है। पैराग्राफ 16 में गांधी जी कहते हैं कि Indian Civilization की एक मेरिट यह भी है कि वह रोकता है अपने आप को ताकि उसका बहाव जो है मेटेरियलिज्म की तरफ ना हो जाए। मेटेरियलिज्म वस्तुवाद, भौतिकवाद, यानी खुशी, लग्जरी, इन सब चीज़ों में इंसान ना बह जाए। पैराग्राफ 18 में कहते हैं कि एंशिएंट इंडिया जो है, यानी इसकी जो सिविलाइजेशन है वो अभी भी जीवित है।
पैराग्राफ 20 में कहते हैं गांधी जी हमारी जो सिविलाइजेशन है, हमारा जो संस्कृति है, हमारा स्वराज जो है, यह हमारे चाहत को बढ़ाते रहना ये नहीं है, इस पे निर्भर नहीं करता, इस पे डिपेंड नहीं करता है। अब देखिए गांधी जी के जो व्यूज हैं वेस्टर्न या यूरोपियन सिविलाइजेशन पे वो क्या है। पैराग्राफ 1 में कहते हैं कि रोम जो है वो चला गया, नहीं रोम की सिविलाइजेशन भी ख़त्म हो गई, ग्रीस के साथ भी सेम सेम वही, उसका भी वही भाग्य रहा। और यूरोप के जो लोग हैं वो रोम से, ग्रीस से, इन्हीं से बाकी लोग जो हैं वो सीखते हैं, जिसकी अब जो है गौरव, अब गरिमा नहीं रही। तो कितनी पिटिबल कंडीशन है। और पैराग्राफ 9 में कहते हैं कि वेस्टर्न सिविलाइजेशन जो है वह इमोरलिटी को बढ़ावा देता है, अनैतिकता को, और इस यह जो है बिना गॉड के है, इसमें ईश्वर नहीं है। पैराग्राफ 11 में गांधी जी कहते हैं कि मॉडर्न सिविलाइजेशन क्या है। मॉडर्न सिविलाइजेशन जो है वो वस्तु की पूजा है, चाहत की पूजा है, और यह जो है हमारे अंदर जो पशु है उसकी पूजा है, और यह पूरी तरह से मेटेरियलिज्म है, यानी वस्तुवाद है। और मॉडर्न सिविलाइजेशन बिल्कुल बिना इसके जीत के और कुछ नहीं है। पैराग्राफ 13 में गांधी जी कहते हैं कि मॉडर्न सिविलाइजेशन का जो सबसे विशिष्ट कैरेक्टरिस्टिक है वह यह है कि मॉडर्न सिविलाइजेशन के अंदर इनडिफिनिट, यानी जिसकी कोई भी सीमा नहीं है, वैसी ह्यूमन वंस यानी मनुष्य की चाहत, क्लियर, वो बढ़ती रहे, मल्टीप्लिसिटी उसका बहुत ही बढ़ जाना, बहुत बढ़ते रहना। पैराग्राफ 17 और 18 में रोम और ग्रीस की बात करते हैं, जिसमें एटिक सिविलाइजेशन जो है ग्रीक की सिविलाइजेशन है, और ये कैसे ख़त्म हो गई, लेकिन आज भी Indian Civilization जो है वैसे ही है बिल्कुल। अब Indian Civilization में कुछ रिस्ट्रिक्शन जिसकी बात गांधी जी ने की है पैराग्राफ 5 में, जिसे मना किया है। पैराग्राफ 5 में कहते हैं कि माइंड जो है एक पूरी तरह से रेस्टलेस बर्ड है, यानी बेचैन पक्षी है। इसको जितना भी दिया जाए यह इतना ही माँगता है, इतना ही चाहता है, और फिर भी यह जो है अनसेटिस्फाई रहता है, असंतुष्ट रहता है। इसलिए जितना हम अपनी चाहत में लिप्त रहेंगे उतने, उतना ही यह बेलगाम होता जाएगा। इसलिए हमारे जो एंसेस्टर हैं उन्होंने एक लिमिट फिक्स की हमारी इंटेलिजेंसेज में, यानी हमें कितना किसी चीज़ में लिप्त होना है। उन्होंने देखा जो कि हैप्पीनेस जो है, खुशी जो है, वो हमारी मेंटल कंडीशन है। अगर हमारे पास कम भी है, अगर हम अपने आप को खुश समझते हैं मेंटली, then, अ, हम जो है बिल्कुल खुश हैं। ओके, तो सो मेंटली यह कंडीशन है। पैराग्राफ 6 में, अ, गांधी जी कहते हैं कि एक मनुष्य इसलिए खुश नहीं है कि वह जो है बहुत अमीर है। ओके, हमारी जो रियल हैप्पीनेस है वह हमारे, अ, हाथ और पैर के इस्तेमाल में, सही इस्तेमाल में है।
पैराग्राफ 14 में गांधी जी कहते हैं कि मैं जो है इसमें कोई भी शक नहीं है कि मनुष्य की जो जीत है उसके रेसिस्टेंट में है, यानी उसका प्रतिरोध करने में है, यानी किसी चीज़ की चाहत को ज़्यादा ना एक्सेप्ट करते हुए उसका प्रतिरोध करना है। पैराग्राफ 21 में कहते हैं कि यूरोपियन सिविलाइजेशन जो है उनके लिए, यूरोपियन के लिए सूटेड है, उनके लिए अच्छा है, लेकिन अगर हम इसकी कॉपी करेंगे तो हम बर्बाद हो जाएंगे। ओके, 23 नंबर पैराग्राफ में कहते हैं सिविलाइजेशन जो है वह मल्टीप्लिकेशन को बढ़ाना, यानी किसी भी चाहत को वृद्धि करते रहना उसमें निहित नहीं है, बल्कि यह जो है अपनी चाहत को रिस्ट्रिक्ट करना, वैसी चाहत जो एक्स्ट्रा चाहत है और जानबूझकर उसको रिस्ट्रिक्ट करना ही जो है वह सिविलाइजेशन का मेन मतलब है। क्लियर। पैराग्राफ 24 में कहते हैं कि एक अ सर्टेन डिग्री, एक ज़रूरत इतना जो है हमें फिजिकल हार्मनी यानी शारीरिक खुशी की ज़रूरत है, आराम की ज़रूरत है, लेकिन अगर यह लेवल से ज़्यादा बढ़ेगा तो ये रुकावट बन जाएगा, ये हमारी मदद नहीं करेगा, फिर रुकावट ये हमारे लिए बन जाएगा। और गांधी जी ये भी कहते हैं पैराग्राफ 12 में कहते हैं कि वेस्ट ने जो सिविलाइजेशन जो इवॉल्व किया है, जिसकी उत्पत्ति हुई है, वो उनके क्लाइमेट और सराउंडिंग के लिए ठीक है। जैसा हमारे क्लाइमेट और हमारे सराउंडिंग के लिए हमारी सिविलाइजेशन सही है, और दोनों जो है अपनी सीमाएं में दोनों बिल्कुल ठीक हैं। पैराग्राफ 22 में कहते हैं कि यूरोपियन जो है उनको अपने नज़रिए को बदलना होगा, अगर वो चाहते हैं कि वो आराम के दबाव में, आराम के बाहर से वो बर्बाद ना हो जाएं। ओके, यहाँ हमने इसके पहले वाले पैराग्राफ में देखा, उन्होंने कहा कि वो जो हैं अपने स्फीयर में सही हैं, लेकिन पैराग्राफ 22 में कहते हैं कि उनको अपने नज़रिए को बदलना होगा, इतनी जो है प्लेजर और लग्जरी के पीछे नहीं रहना होगा। और पैराग्राफ 8 और 9 में ये कहते हैं कि ये सिटी और विलेज ये दोनों को कंपेयर करते हैं और कहते हैं सिटी जो है एक बर्डन है, एक, एक जाल है, वहाँ पे वाइस जो है वो बिल्कुल फ्लरिशिंग होती रहती है, बुराइयाँ बढ़ती रहती है, जबकि गांव के अंदर सुकून है। और उन्होंने गांव के मेरिट को बताया कि कैसे यहाँ पर लोग जो है होम रूल को पसंद करते हैं और यहाँ पर ज़्यादा जो है वो परेशानी भी नहीं है, कोर्ट नहीं है, इस तरह से लोगों को यहाँ पे आराम है। ओके, तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट करें। ओके, और नेक्स्ट वीडियो जल्द से जल्द आपको मिलेगी। Thanks for watching this video.